नमस्कार आप देख रहे हैं विन्दि भारत और आपके साथ मैं हूँ अजिता मध्यप्रदेश हाई कोट ने एक एहम अंतरिम आदेश के जरिए PSC परिक्षा के परिणामों को विचारधीन याचिका के अंतिम निर्णय के आधीन कर दिया है जस्टिस शील नागू एवं जस्टिस सुनीता यादव की खंडपीठ ने राजशासन को जवाब पेश करने के लिए आठ सप्ता की महलत दी है याचिका करताओं की ओर से अधिवक्ता रामिश्वर सिंग ठाकुर वविनायक प्रसाद शाह ने दलील दी कि PSC परिक्षा दोहजार उन्नीस का विज्जापन 14 नवंबर दोहजार उन्नीस को जारी किया गया था काईदे से उस समय जो नियम थे उनी के अनुरूप प्रारंभिक वा मुख्य परिक्षा के परिणाम घोशित किये जाने चाहिए थे लेकिन ऐसा ना करते हुए PSC परिक्षा नियमों में 17 फरवरी 2020 को संशोधन करते हुए अन्सम्यधानिक नियम लागू कर दिये गए अन्सम्यधानिक नियमों के खिलाफ याचिका दायर की गई है जिसके बाद राजिशासन ने 20 दिसंबर 2021 को पुना नियमों में संशोधन कर दिया PSC परिक्षा 2019 अंतरगत मुख्य परिक्षा के परिणाम 31 दिसंबर 2021 को जारी किये गए या परिणाम 17 फरवरी 2020 वाले असम्यधानिक नियमों को लागू करके जारी किये गए 17 फरवरी 2020 के नियमों के तहट आरक्षित वर्ग के उम्मीदवार उच्चतम अंक होने पर भी अनारक्षित पद पर चैनित नहीं किये जा सकते